तो जब समझ ना आए कि क्या बनाना तो आप ये हेल्दी और Tasty sabji ज़रूर बनाना। इससे मुंह का स्वाद भी बढ़ेगा और सेहत भी तंदुरुस्त हो जाएगी। सब्जियां तो आपने कई तरह की बनाई होगी, लेकिन एक बार अगर आप इसे बना करके खा लेंगे तो होटल और रेस्टोरेंट की सब्जियां तो भूल ही जाएंगे। इससे बच्चे और बड़े सभी उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे ये स्वादिष्ट मटर makhana ki sabji. तो फिर चलिए जल्दी से हम ये हमारी Recipe शुरू करते हैं। तो इसके लिए ग्रेवी बनाएंगे हम। उसमें हम जो बेसिक सब्जियां इस्तेमाल करते हैं वो मैंने तैयार करके रखी हैं। यहाँ पर मैंने दो प्याज को स्लाइस कर लिया है, चार टमाटर के मोटे-मोटे टुकड़े कट कर लिए हैं, थोड़ा सा मैंने लहसुन लिया है, साथ ही साथ अदरक के टुकड़े लिए हैं और दो हरी मिर्च ली है। पहले हमें कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी को गरम करेंगे। आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो प्रोसेस अभी हम इसमें करेंगे उसके लिए अगर घी का इस्तेमाल करेंगे तो वो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाएगा सब्जी को, क्योंकि इसमें हम पहले काजू को भूनेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये कुछ दस बारह काजू लिए हैं और उनको बीच में से अलग कर लिया है, जिससे कि ये डबल हिस्सों में हो गए हैं। और इन्हें हम पहले घी में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इस तरह का कलर आने के बाद इन्हें हम निकाल कर रख लेंगे। फिर इसमें हम तुरंत ही मखाने डालकर इन्हें फ्राई करेंगे। तो ये मैंने दो cup फुल मखाने लिए हैं और मखाने बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं, इसमें मिनरल्स विटामिन्स भरपूर मात्रा में होते हैं और ये काफ़ी सेहतमंद रहती हैं। तो इसके आपने लड्डू, बर्फ़ी, हलवा तो खाया होगा, एक बार आप इसकी सब्जी भी इस तरह से बनाकर ज़रूर खाइएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा Tasty लगती है। तो हमें बस मखानों को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, जिससे कि ये थोड़े-थोड़े क्रिस्पी हो जाएंगे। लगभग इसमें चार से पाँच मिनट का टाइम लग सकता है और धीमी-धीमी आंच पर हमें इन्हें इस तरह से टॉस कर लेना है। तो ये देखिए ये अच्छे से हो चुके हैं, तो इन्हें भी हम निकाल कर रख लेंगे। अब वही कढ़ाई में मैं दो चम्मच तेल को गर्म कर रही हूँ। मैं आज बिल्कुल भी ज़्यादा बर्तन नहीं ख़राब करूँगी, एक ही बर्तन में हमारी ये सब्ज़ी बन जाएगी। तो जैसे ही अपना तेल गर्म होगा इसमें हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे, साथ ही साथ कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे कि ये मैंने दो लौंग लिए हैं, ये इसमें डाल देंगे। तीन से चार काली मिर्च के दाने डालेंगे और फिर ये एक आधे इंच का दालचीनी का टुकड़ा इसमें डाल देते हैं और एक या दो हरी इलायची इसमें डालेंगे। तो ये खड़े मसाले हम इसलिए इसमें कम डाल रहे हैं क्योंकि ग्रेवी के साथ हम इन्हें भी पीसेंगे, तो बहुत ज़्यादा इनका स्वाद, अ, मसालेदार ना हो जाए, उसके लिए हमें इन्हें हिसाब से डालना है। मैंने इसमें दो सूखी लाल मिर्च भी तोड़कर डाली है और जैसे ही ये सारी चीज़ें थोड़ी-थोड़ी फ्राई हो जाएगी इसमें हम ये हमारे प्याज डाल देंगे और इसे मिलाने के बाद इसमें हम कुछ सात से आठ लहसुन की कलियां डाल देते हैं और अदरक का आधे इंच का या एक इंच का टुकड़ा है जिसको मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है छीलने के बाद, और ये मैं इसमें हरी मिर्च भी डाल देती हूँ। और अब बस इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से भून लेना है।
ये देखिए, बस कुछ इस तरह का ही कलर आने तक भूनना है। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। अब बस जो टमाटर के टुकड़े हैं वो हम इसमें डाल देंगे। मैंने चार medium साइज़ के टमाटर इसमें डाले हैं और फिर टमाटर अपने जल्दी से पक जाए उसके लिए हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो लगभग हाफ टी स्पून इसमें नमक डाल दिया है और इसे मिला करके हम ढक्कन से ढककर पकाएंगे ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। बीच बीच में आप थोड़ा इसको चेक करते रहें और ढक्कन हटाकर इसमें चम्मच चलाते रहें और इसमें आपको तकरीबन तीन से चार मिनट का टाइम लग सकता है। और अब आप देखिए यहाँ पर जो टमाटर है अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और मैश हो रहे हैं काफ़ी अच्छे से। तो बस यहाँ पर हम गैस की आंच को बंद कर देंगे और इसे हमें क्या करना है कि पीसना है। तो थोड़ा ठंडा कर लेंगे और फिर मिक्सी में पीस करके इसका एक बेसिक जो ग्रेवी होती है वो बना लेंगे। अब दूसरी तरफ यहाँ पर हमें कुछ और तैयारियाँ करनी है। तो मैंने ये वन एंड हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा मैं इसे स्पाइसी बना रही हूँ इसलिए मिर्च वगैरह मैं ज़्यादा इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर ये दो चम्मच इसमें हम धनिया पाउडर डालेंगे और साथ ही साथ इसमें मैं ये हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर भी डाल रही हूँ और ये हाफ टी स्पून इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे। और इन सूखे मसालों को मिला करके हमें इसका एक घोल बनाना है। घोल बनाने के लिए आप चाहें तो पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम मटर मखाना की Special वाली सब्जी बना रहे हैं तो इसमें अगर हल्की सी खटास आ जाएगी तो खाने के मज़े ही मज़े हो जाएंगे। तो इसमें मैं क्या कर रही हूँ कि ये वन थर्ड cup दही डाल रही हूँ। ये खट्टी दही है और ये हमारी सब्जी के स्वाद को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देगी। तो बस मसालों के साथ हम दही को अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको इस सब्जी के स्वाद को खट्टापन पे नहीं ले जाना है तो आप पानी से भी इस घोल को बना सकते हैं। अब मैंने वही कढ़ाई में फिर से थोड़ा सा तेल डालकर इसे गर्म कर लिया है और अब इसमें हम सिर्फ दो छोटे तेज पत्ते डाल देंगे और इन्हें हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद जो दही और मसालों वाला जो पेस्ट है हमारा वो हम इसमें डाल देंगे और इस टाइम आप गैस की आंच को थोड़ा स्लो पर रखिए और अच्छे से इसे मिला दीजिए इस तरह से। और बाकी का जो भी पेस्ट बोल में है उसके लिए हम उसमें थोड़ा सा पानी मिला लेंगे और इस तरह से सारा का सारा पेस्ट हम कढ़ाई में डालकर इसे अच्छे से भुनेंगे। अब इसमें हम वो प्याज और टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। मैंने मिक्सी में पीस करके उसकी प्यूरी बना ली है, तो ये हम मैंने इसमें डाल दी है। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे पहले और मिक्सी में थोड़ा पानी डाल करके इसको हम इसी में डाल देते हैं ताकि कुछ भी वेस्टेज ना हो और जो सब्जी है वो एकदम परफेक्ट बनेगी। तो पानी तकरीबन मैंने इसमें आधा cup ऐड किया है। अब इसी टाइम इसमें हम मटर डाल देंगे। तो ये मैंने एक cup फ्रेश मटर डाले हैं जो कि कच्चे हैं, तो इस तरह से डालने के बाद ये इसी में पक जाएंगे और अलग से हमें इसे पकाने की मेहनत या झंझट नहीं करनी पड़ेगी। तो बस इसको मैंने अच्छे से मिला दिया है और ढक्कन लगा करके हम इसे धीमे आंच पर ऐसे ही पकने देंगे।
ऐसे ढक्कन से ढकने के बाद आपको इसे तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है या फिर तब तक जब तक कि मसाले में से फिर से तेल ना निकलने लग जाए। और मटर आप देखिए हमारे पहले से पक चुके हैं। अब हम इसमें एक से डेढ़ कप गर्म पानी ऐड करेंगे। तो आपको जितनी ग्रेवी को रसेदार रखना है, ये ड्राई रखना है या थोड़ा लटपटा सा रखना है, उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो ये देखिए अब इसमें अच्छे से उबाल आने लगा है और एक बार जब आपकी करी इस तरह से उबलने लगे उसके बाद ही आपको इसमें मखाने डालने हैं। और मखानों के साथ ही साथ इसमें हम ये हमारे तले हुए काजू डाल देते हैं। तो आपने देखा मैंने ग्रेवी में काजू का इस्तेमाल नहीं किया है, बल्कि एक थोड़ा सा खाते टाइम क्रंच लाने के लिए इस तरह से काजू डाला है मैंने। तो आप चाहें तो इस तरह से भी डालना स्किप कर सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा नमक डालेंगे क्योंकि हमने पहले सिर्फ टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए नमक डाला था। अब हम इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और साथ ही साथ मैंने ये एक टीस्पून कसूरी मेथी ली है। इसको मैंने थोड़ा सा तवे पर गर्म करके हाथों से क्रश कर लिया है। तो ये भुनी हुई कसूरी मेथी हम इसमें डाल देंगे और बस अब सारी चीज़ों को हमें मिलाना है। मखाना डालने के बाद हमें इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि मखाने हमने पहले ही एक तरह से फ्राई कर लिए हैं और काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं वो इस तरह से ग्रेवी में डालने के बाद। तो बस हम इसको ढक्कन लगाकर पकाएंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे हम अच्छे से बॉईल होने देंगे। तो ये देखिए ये हमारी Special वाली मटर makhana ki sabji बिल्कुल तैयार है। बस मैंने क्या किया कि ये एक चम्मच देसी घी इसमें डाल दिया है जो कि इसके स्वाद को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। गैस के आंच को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है और इसमें ये थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूरी के साथ, नान के साथ, तंदूरी रोटी के साथ या फिर आप चावल के साथ भी इसे खा सकते हैं। तो बस ये एकदम परफेक्ट होटल और रेस्टोरेंट को टक्कर देने वाली हमारी सब्जी बनकर के तैयार है। तो बस आप भी इसे बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए और सबके मुंह के स्वाद को बढ़ाइए और सबको ये बहुत पसंद आने वाली है। और अगर आपको मेरी ये Recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, सभी के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इसी तरह की रेसिपीज़ मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम नेक्स्ट Recipe के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty sabji and thanks for watching Eat Yammiecious.